जब आप घर से बाहर निकलते हैं तो आपको कहीं अलग-अलग तराकी गाडिया दिखाई देती हैं लेकिन क्या आपने कभी नोटिस किया कि उन गाडियों की जो नंबर प्लेट होती है ओ भी कहीं अलग-अलग तराकी होती है हम ऐसे ज़ादे तर लोगों ने सिर्फ सपेद रंग की और पीले रंग की नंबर प्लेट ज़ादे तर देखी होगी पर ऐसे कहीं और भी कलर की नंबर प्लेट होती है जिसका मतलब भी अलग-अलग होता है तो आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में विस्तार से जानेंगे की गाड़ियो में कितने कलर की नंबर प्लेट होती है उन अलग-लग कलर का मतलब क्या होता है इन नंबर प्लेट के लिए चो अलग-लग रूलसन रेगुलेशन बनाय गये है वो किस तरह के है नमबर प्लेट का मतलब क्या होता है इसके अलावा और भी बहुत कुछ जानेंगे इस वीडियो में और आपको भी कई नई चीज़े जानने को मिलेगी तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए तो सबसे पहले हम भारत में जो साथ अलग अलग कलर की नमबर प्लेट होती है उसका क्या मतलब होता है उस बारे में बात करेंगे जिसमें सबसे पहले है लाल कलर की नमबर प्लेट तो इस लाल रंग की नंबर प्लेट का इस्तमाल भारत के राष्टपती और भारत के सभी राज्यों के राज्यपाल जो होते है उनकी गाडियों में किया जाता है और इस तरह की गाड़ियों में लाइसेंस की संख्या की जगा पर भारत के प्रतिक यानि Emblem of India का इस्तिमाल किया जाता है अब जब आप भारत के प्रधान मंतर की गाड़ी देखोगे तो उसकी नमबर प्लेट का कलर सफेधी होगा सिर्फ भारत के राष्टपती और राजजी पालो की गाड़ियों में ही लाल रंग की नमबर प्लेट दिखाए देगी आपको दूसरी है नीले यानि ब्लू कलर की नमबर प्लेट ब्लू यानि नेला रंग की नंबर प्लेट एक ऐसे वाहन को मिलती है जिसका इस्तमाल विदेशी प्रतिनीदियों द्वरा किया जाता है यानि जब भारत के बाहर से लोग आते है और अपनी खुद की गाडियों में वो भारत के अंदर गूमते है उन गाडियों में ब्लू कलर की नंबर प्लेट होती है और ब्लू कलर होने के कारण इनकी नंबर प्लेट पर काले रंग की जिगा पर सफेद रंग से नंबर लिखा जाता है और इनकी नमबर प्लेट पर प्रदेश के कोड की जगा पर जिस देश की ये गाडिया होती है उस देश के कोड को लिखा जाता है अब आप कहेंगे कि इस तरह की गाडियों का इस्तेमाल कौन गरता होगा तो इस प्रकार की नंबर प्लेटों का प्रियोग विदेशी दूतावासियों या फिर विदेशी राजनाई को द्वारा किया जाता है यानि ये गाड़िया फोरेन MBC की होती है तिसरी है पीले रंगी यानि येलो कलर की नंबर प्लेट अगर किसी गाड़ी में पीले रंग की नंबर प्लेट हो और उस पर काले रंग से नंबर लिखे हो तो समझ लेना कि यह कोई कॉमर्शल गाड़ी है जिससे हमारे सरकारी भाषा में वानिजिक वाहन कहा जाता है और इसका इस्तमाल कमर्शल ही होता है तो इस तरह की नंबर प् कि पीले रंग की नंबर प्लेट वाले गाड़ी चलाने के लिए आपके पास इसका कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस होना जरूरी है इसके बगर ये नियम तोड़ना समझा जायेगा जिस कारण आपका चालान भी काटा जायेगा उसके बाद एक काले रंग की यानि ब्लेक कलर की नंबर प्लेट यदि कोई नंबर प्लेट काले रंग की है और उस पर पेले रंग से नंबर लिखा गया है तो इस प्रकार के वाहनों का मालिक एक साधरन व्यक्ति होता है लेकिन इन गाड़ियों का प्रियोग कमर्शियल उद्धिश्यों के लिए किया जा सकता है और इस प्रकार का वहान चलाने के लिए ड्राइवर के पांस कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस होना जरूरी नहीं है जैसे हमारे भारत के कुछ बड़े शहरों में जूमकार की जो सुविदा है वो इसी का उदारण है अगर आपने जूमकार का इस्तिमाल किया होगा तो आपको इस बारे में पता ही होगा कि गाड़िया तो उनकी होती है लेकिन इसका ड्राइविंग आपको खुदी करना पड़ेगा इस कारण इसमें कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ती है इसके बाद हमारी अपनी गाड़ी की नंबर प्लेट यानि सपेद वाइट नंबर प्लेट अगर किसी गाड़ी में सपेद रंग की नंबर प्लेट पर काले रंग से नंबर लिखा गया है तो इसका मतलब होता है कि वो गाड़ी एक साधरन इंसान की है कॉमन मेन की गाड़ी है सफ़ेद नंबर की प्लेट वाली गाड़ीों के लिए एक नियम ये होता है कि इस तरह के वाहन का इस्तिमाल कमर्शिल परपस के लिए यानि सावर या ढोना या माल सामान की सप्लाई के लिए इस्तिमाल नहीं किया जा सकता ऐसा करना कानूनन गलत है इसके बाद है हरे रंग की यानि ग्रीन कलर की नंबर प्लेट ये नंबर प्लेट अभी कुछ समय पहले ही लाई गई है सबसे हमारी दुनिया में इलेक्ट्रिक वाहन चलन में आया है उसके बाद इस नंबर प्लेट का इस्तिमाल दुनिया भर की सरकार द्वारा शुरू किया गया है तो इस कारण हमारे भारत के सडक मंत्राली ने इलेक्ट्रिक परिवान वाहनों के लिए हरे रंग की नंबर प्लेट निर्धारित की है जिसमें नंबर प्लेट का बेग्ग्राउंड हरा यानि ग्रीन कलर का होगा और इस पर वाहन की श्रैने के हिसाब से पीले एत्वा सपेद रंग से नंबर लिखे होते है अगर वाहन खुद के लिए यानि पर्सनल है तो सपेद रंग से नंबर लिखा होगा और अगर यहां इलेक्ट्रिक वाहन कमर्शिल वाहन है तो उस पर पीले रंग से नंबर लिखा होगा और आखरी तरह की नंबर प्लेट जो है उसमें एरो होता है जिसे एरो नंबर प्लेट कहते है इस बारे में आप में से बहुत कम लोगों को पता होगा तो किसी भी अन्नी लाइसेंसी नंबर प्लेट के वेपरित हमारी भारिती आर्मी के वेहिकल जो होते है यानि सान्य वाहनों के लिए एक अलग तरह की नमबरिंग प्रणालिका इस्तिमाल किया जाता है इन सान्य वाहनों के नमबर को रक्षा मंद्रालई यानि नई दिल्ले के द्वारा आवंटिद किया जाता है ऐसी गाड़ियों की नमबर प्लेट में नमबर के पहले या तीसरे अंग के स्थान पर उपरी और इशारा करते हुए तीर का निशान होता है जिसे ब्रोड एरो कहां जाता है ब्रेटिश कॉमन वल्थ के कहीं इस्सों में इसका इस्तमाल किया जाता है और तीर के बाद के जो पहले दो नमबर होते है वो उस साल को दिखाते है जिस साल सेना ने उस वाहन को खरीदा था यहां नमबर ग्यारा अंको का होता है यानि इतना बड़ा नमबर बाकि किसी भी तरह के गाड़ियों में नहीं होता है सिर्फ एरो नमबर ब्लेट वाली गाड़ियों में होता है तो यह साथ अलग अलग तरह की नमबर ब्लेट का इस्तमाल हमारे भारत में होता है क्यों होता है? क्योंकि भारत में परिवान नियमों को ठीक से लागू करने के लिए और ट्राफिक पुलिस का काम आसान बनाने के लिए भारत में इस तरह के नेम बनाया गया थे अब बात करेंगे कि नंबर प्लेट को लेकर भारत सरकार के जो रूल्सन रेगुलेशन है वो किस तरह के है तो दिस सेंटर मोटर वहिकल एक्ट 1989 सेक्शन 50D में इस पश्ट किया गया है कि नंबर प्लेट सिर्फ इंग्लिश लेंग्वेज में ही होनी सही है अगर कोई व्यक्ति इंग्लिश लेंग्वेज को छोड़ किसी दूसरी लेंग्वेज में नंबर लिखवाता है तो यहाँ एक जूर्म यानि क्राइम है और उसे इसके लिए जूर्माना देना पड़ सकता है उसके साथ ही यह प्रावधन किया गया है कि जो प्राइवेट गाडिया होती है उसके बेग्राउंड को सफेदी रखा जाएगा और उसके ओपर काले रंग से नंबर लिखे जाएगे यानि जो पर्सनल वहान होते है उनके लिए चो कमर्शिल गाडिया है उसका बेगराउंड को पीला रखा जाएगा और उस पर भी काले रंग से ही नमबर लिखे जाएगे नमबर प्लेट सिंपल फॉंट में सपष्ट लिखे हुए होने चाहिए फॉंट में किसी भी तरह की डिजाइन या स्टाइल देने के इजाज़त नहीं है क्योंकि कुछ लोग क्या करते है कि गाड़ी के पिछले प्लेट पर तो नमबर लिखवा देते है लेकिन अगले प्लेट पर डॉक्टर, एडवोकेट, चैमाता दी या इसी तरह से कुछ और लिखवाते है तो ये भी इलिगल है और इस पर भी आपको जुर्माना देना पड़ सकता है और सबसे ज़रूरी कि गाड़ीों की नमबर प्लेट से चैड़ साड़ करने पर मोटर वेहिकल एक्ट के ताहिद अलग-अलग जुर्माने तै किया गया है इसलिए अगर आपकी गाड़ी में भी नमबर प्लेट लगाने में कोई गलती हुई हो तो उसे सुधार ले क्या पता कल को आपको इसके लिए जुर्माने भी देना पड़ सकता है और आखरी सबसे ज़रूरी चीज कि नमबर प्लेट का मतलब किया होता है तो इस नमबर प्लेट को देखे इस number plate में आज देख सकते है कि इस पर लिखा हुआ है के ए 19P 84-88 number plate पर लिखे हुए हर letter या number का एक मतलब होता है सबसे पहले दो letter जो होते है जैसे ये के जो है और यहाँ बताते है कि यहाँ गाड़ी किस राज्जी की है जैसे कि इस number plate पर के लिखा है इसका मतलब यह गाड़ी करनाटक राजजी की है ऐसे ही दिल्ली की गाड़ियों में डियल लिखा होगा गुजरात की गाड़ियों में जीजे होगा माराष्ट की गाड़ियों में एमेच होगा और इसके बाद जो दो नंबर होते है और यहां बताते हैं कि यह गाड़ी किस जिल्ले के RTO में रजिस्टर की गई है जैसे कि इस नंबर प्लेट में 19 लिखा हुआ है इसका मतलब यहां गाड़ी करनाट ग्राजजी के मेंगलोर जिल्ले के RTO में रजिस्टर की गई है इसके बाद एक serial number होता है जिससे ये पता चलता है कि इस गाड़ी के registration की detail computer के किस directory में save की गई है तो इस number plate में जो P है और इस directory को दर्शाता है इसके बाद चार number होते है जो कि unique number होते है ये हर गाड़ी में अलग-अलग होते है अगर आप दिल लिकी गाड़ियों की number plate को देखे तो उसमें आपको RTO code के साथ एक letter भी लिखा हुआ मिलेगा जैसे अब इस number plate को देखे तो इस number plate में 7 के साथ S लिखा हुआ है तो ये letter यहां बताता है कि ये गाड़ी किस type की है जैसा कि यह S दो पहिया बाइक के लिए इस्तिमाल किया जाता है C कार के लिए इस्तिमाल किया जाता है P मतलब पबलिक पैसेंजर गाड़ियों के लिए इस्तिमाल किया जाता है R को तीन पहिया रिक्षा के लिए इस्तिमाल किया जाता है TRICA tourist license guardian और TACCTI के लिए इस्तिमाल किया जाता है और V को pick up truck या van के लिए इस्तिमाल किया जाता है जबकि Y को higher vehicle के लिए इस्तिमाल किया जाता है तो एक चोटी से number plate को लेकर भी सरकार ने इतने सारे नियम बनाया रखे है जिस बारे में मैंने आपको थोड़ा सा बताया इस वीडियो में तो उममें देखे आपको कुछ जानने को मिला होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो like और share जरूर करें पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद अगर आपको इस तरह के informative वीडियो देखना पसंद है तो हमारे इस channel को subscribe करें और हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस bell icon को भी जरूर दबाए